Hey guys, welcome back to our channel. And आज की इस video में मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे आप अपने अब्रोड की trip plan कर सकते हो और ये कैसे पता करें कि आपके पूरे टोटल ट्रिप में कितना खर्चा आ जाएगा। गाइस, आप लोगों को मैंने बहुत बार देखा है कि आप लोग सिर्फ मेरे ही नहीं लेकिन बाकी सभी ट्रैवल रिलेटेड यूट्यूबर्स के कमेंट सेक्शन में जाके उनको ये पूछते हो कि इस कंट्री में जाने में कितना खर्चा आएगा, उस कंट्री में जाने में कितना खर्चा आएगा। तो ये सब क्वेश्चंस ना एकदम सेंसलेस होता है हमारे लिए, क्योंकि आपको ये कोई नहीं बता सकता कि आपको किसी देश में जाने के लिए कितना खर्चा आएगा, क्योंकि इसका कोई एग्जैक्ट आंसर ही नहीं है और ये डिपेंड कब तक करता है आपके ऊपर। तो इस video में मैं आपको यही सिखाऊंगा कि आप अपने से कैसे trip planning कर सकते हो और कैसे ये जान सकते हो कि आपके ट्रिप में टोटल कितना खर्चा आएगा। और ये video देखने के बाद मुझे तो नहीं लगता कि आपको इसके बाद किसी को भी पूछने की ज़रूरत पड़ेगी या किसी भी देश में जाने में कितना पैसा लगता है। और एज एन एग्जाम्पल के लिए हम इस video में Philippines का trip planning करेंगे जो कि होगा फोर्टीन डेज़ के लिए। तो सबसे पहले गाइस मैं आपको बताता हूँ कि आप जब भी कहीं बाहर जाओगे घूमने के लिए तो आपका मेन खर्चा किस किस चीज़ों में होगा। तो देखो गाइस, सबसे पहले तो आपको चाहिए होगा अपना Flights, ठीक है। उसके बाद आपको चाहिए होगा होटल बुकिंग्स एंड then आपको चाहिए होगा visa, currency exchange, food, taxi and local transportation के लिए पैसा, एंड then आपको Domestic Flights की भी नीड हो सकती है। तो गाइस ये सारे चीज़ जो मैंने आपको बताई ये बेसिक थिंग्स है, ठीक है, जिसमें आपके पैसे हंड्रेड परसेंट खर्च होंगे ही होंगे। अब एडिशनल पैसे आपके उन सब चीज़ों में खर्च होंगे जैसे कि आप कितने दिन के लिए जा रहे हो और आप कौन से सीज़न में जा रहे हो। जैसे कि अगर आप न्यू ईयर के टाइम जाओगे तो अब ऑब्वियसली Flights और होटल बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होंगे। और अगर आप अगर आप Baggage लेके जाते हो तो फिर उसका कॉस्ट अलग लगेगा, और अगर आप वहाँ शॉपिंग करते हो तो उसका कॉस्ट अलग लगेगा, और अगर आप वहाँ Domestic Flights बुक करते हो तो उसका कॉस्ट अलग लगेगा। अब ये जो मैंने अभी खर्चे बताए हैं ना, ये सब एडिशनल खर्चे हैं और आप ये सब अपने ऊपर है कि आप बचा भी सकते हो और इसको और ये खर्च भी कर सकते हो। और गाइस डोमेस्टिक फ़्लाइट से मेरा मतलब है, मान लो कि मैं यहाँ से थाईलैंड गया और मैं दिल्ली से बैंकॉक गया डायरेक्ट फ्लाइट से। अब मैं इतने दूर से थाईलैंड गया हूँ तो मैं सिर्फ बैंकॉक तो देख के आऊँगा नहीं, वहाँ से मैं फुकेत भी जाऊँगा या फिर और किसी भी, किसी भी सिटी में जा सकता हूँ, मैं पटाया भी जा सकता हूँ। तो उसके लिए आपको Domestic Flights बुक करनी होती है और शॉपिंग और बाकी सब तो आपके ऊपर है कि आपको शॉपिंग करनी है कि नहीं करनी है। मैं तो बहुत करता हूँ। तो जैसे कि मैंने video में बताया कि मैं आपको trip planning करना सिखाऊंगा, तो गाइस इस video में हम एक country सिलेक्ट करनी होगी जिसका एग्जाम्पल देके मैं आपको सिखाऊंगा कि trip planning कैसे करते हैं। और इस video में मैं Philippines को एज एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ऑल राइट। वैसे भी बहुत सारे लोगों को Philippines में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है वहाँ जाने के लिए, तो आज उसी की trip planning करते हैं हम लोग। तो गाइस सबसे पहले तो आपको स्काई स्कैनर या फिर किसी भी वेबसाइट पर आके आपको अपनी फ़्लाइट सर्च करनी है। अब Philippines का फ़्लाइट मैं आपको अभी सर्च करके नहीं दिखाऊंगा इस video में, क्योंकि कोविड के चक्कर में अभी का जो प्राइस है फ़्लाइट्स का वो बहुत ज़्यादा हो गया है। लेकिन जब कोविड नहीं था तो एयर एशिया की फ़्लाइट्स आपको पच्चीस हज़ार तक मिल जाती थी, वो भी रिटर्न, जो कि दिल्ली टू मनीला होती थी या Kuala Lumpur and return होती थी, या फिर बैंकॉक से भी हो जाती थी कभी कभी, ठीक है। लेकिन अभी एयर एशिया की वो चीप वाली फ़्लाइट्स बंद है, लेकिन थोड़े दिन में जब कोविड जाएगा तो फ़्लाइट्स फिर से चालू हो जाएंगी। तो हम फ़्लाइट्स के बारे में बाद में बात करेंगे, बाद में तो खैर बात ही नहीं करेंगे इस video में। तो गाइस india to Philippines की रिटर्न फ्लाइट आपको मैक्सिमम थर्टी के तक मिल जाती है, तीस हज़ार तक। अगर ये सब कोविड का नाटक खत्म हुआ तो अब वो कोविड तो खत्म होने भी लगा, क्योंकि कोविड केसेस वैसे भी इंडिया में बहुत नीचे आ गए हैं, तो फ़्लाइट्स आपको तीस हज़ार तक मिल जाएगी। तो अपन तीस हज़ार Flights का जोड़ लेते हैं। अब गाइस हम बात करते हैं बैगेज के बारे में। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर देता हूँ कि बैगेज होता क्या है और ये कितने टाइप के होते हैं, क्योंकि बहुत लोगों को तो यही नहीं पता कि बैगेज क्या है। तो गाइस बैगेज आपका बैग ही को बोलते हैं, जो आपका बैग होता है ना, जिसमें आप अपना सामान रख के ले जाते हो, उसको बैगेज बोला जाता है। अब बैगेज दो टाइप के होते हैं, फर्स्ट होता है केबिन लगेज और जिसको कैरी ऑन लगेज भी बोला जाता है केबिन बैगेज को, ठीक है। दूसरा होता है चेक्ड इन बैगेज, जिसमें आप अपना पूरा सामान रखते हो, जैसे कि कपड़े और बाकी सब चीज़। अब ये आपके ऊपर है कि आपको बैगेज चाहिए कि नहीं। और मैं इस वीडियो में फोर्टीन डेज़ के लिए प्लान कर रहा हूँ, तो मुझे तो बैगेज की रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि क्योंकि जो एयरलाइन की तरफ से फ्री केबिन लगेज की लिमिट होती है वो सिर्फ होती है सेवन के जी का, ठीक है। और सेवन के जी में फोर्टीन डेज़ का ट्रिप नहीं हो पाएगा मेरे से। आप में से बहुत लोग कर भी लोगे क्योंकि आप सिर्फ कपड़े और शूज़ लेके ही जाना पड़ेगा ना आपको, लेकिन मुझे तो कैमरा और बाकी सब इक्विपमेंट्स भी लेके जाने पड़ते हैं, तो मुझे तो चेक इन बैगेज की रिक्वायरमेंट होगी। और India to Philippines का बैगेज रेट शायद दस हज़ार इंडियन रुपीज़ है, तो ये तो फुल्ली आपके ऊपर डिपेंड करते हैं, इसलिए मैं इस लिस्ट में बैगेज का प्राइस नहीं जोड़ रहा हूँ। अब गाइस जो नेक्स्ट थिंग है जो बहुत इंपॉर्टेंट है कहीं भी बाहर जाने के लिए, वह आपका होटल बुकिंग्स। अब होटल बुकिंग्स आप बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे कि सस्ते वाले होटल्स, एक्सपेंसिव होटल्स, तो वो डिपेंड करते हैं आपके ऊपर कि आप किस में रहोगे। मैं तो आपको मनीला में होटल सर्च करके भी दिखा देता हूँ, एक मिनट रुको। तो यहाँ पर गाइस अपन आ गए हैं बुकिंग डॉट कॉम पर। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने मनीला सर्च किया है, यहाँ पे Manila near Ninoy Aquino international airport, ठीक है। डेट को मैंने गलती से ये डाल दिया था तो मैं उसको चेंज कर देता हूँ। चौदह दिन का अपने को होटल बुक करना है, ठीक है। एडल्ट्स में मैं यहाँ दो जन का सर्च किया था, उसको अपन एक जन कर देते हैं। अब यहाँ पे अपन सर्च पे क्लिक करते हैं और रिजल्ट आएगा। फिर एक काम करता हूँ, मैं रिजल्ट आने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखो गाइस रिजल्ट आ गया अपना होटल सर्च होके। अब यहाँ पे देखो आपको बहुत सारे होटल्स मिल जाएंगे, ठीक है। अभी देखो रेट कितना है आपका, बीस हज़ार, इक्कीस हज़ार, ऊपर से उसके ऊपर टैक्स लगेगा और, ठीक है, दो हज़ार सात सौ बीस। ये सब होटल का अलग अलग टैक्स लगता है, किसी किसी में इंक्लूडेड होते हैं, ठीक है। तो अगर आपको एकदम सस्ता चाहिए तो प्राइस लोएस्ट फर्स्ट यहाँ पे अपन मैं जैसे कि क्लिक कर दिया हूँ, तो यहाँ पे क्लिक करोगे ना तो लोएस्ट होटल का जो प्राइस है वो आपको, मतलब जो जो होटल का प्राइस लोएस्ट है वो पहले दिखाएगा। अब ये, ये देखो आ गया। तो यहाँ पे देखोगे ना तो ये हॉस्टल टाइप का है, ये स्नूप जेड का, स्नूप जिप करके जो है, यहाँ देखो डबल बेड है और एक रूम में आठ बेड है। कहाँ पे लिखा है ये देखो, bed in dorm one bang one bunk bed. तो इसका रेट आपको कितना मिल रहा है, सिर्फ साढ़े चार हज़ार रुपये का। और साढ़े चार में क्यों बोल रहा हूँ, यहाँ पे चार हज़ार नाइन्टी टू है और यहाँ पे, अरे यार ये हट गया क्या, तो यहाँ पे देखो पाँच सौ सत्रह एडिशनल टैक्स है, मतलब ये आपको साढ़े चार हज़ार रुपये का मिलेगा चौदह दिन के लिए। पर वही ये हॉस्टल है, मान लो आपको ये वाला बेड मिला, यहाँ पे अपना सामान रखे हो, आप अब घूमने चले गए, आप कहीं जा रहे हो, तो फिर उसमें दिक्कत होता है ना कि आपके होटल रूम से क्या पैक को चोरी हो जाए, तो उसमें थोड़ा दिक्कत होता है। जैसे कि ये रूम है, यहाँ पे बेड ही बेड रहेगा, आप सामान कहाँ रखोगे, आप रहोगे कहाँ, तो इसका कोई भरोसा नहीं होता। तो ये आपके ऊपर है कि आप एकदम सस्ता वाला ये ऐसा बुक कर सकते हो कि नहीं बुक कर सकते। मैं तो इसमें नहीं रह सकता, तो मैं ये टॉप पिकअप्स वाले में जाके देखता हूँ कि मेरे लायक कौन सा होटल है, ठीक है। मेरे को बहुत अजीब लगता है कि इतने सारे लोगों के साथ मैं नहीं रह सकता, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे सर्च होने देते हैं इसको, एक बार हो जाता है उसके बाद मैं दिखाता हूँ इसको। तो ये गाइस यहाँ पे सर्च हो गया, ठीक है। अपना जो होटल में सर्च कर रहा था तो वो चीपेस्ट वाला तो आप अपने हिसाब से देख लेगा देख लेना, अगर आप दो तीन दिन के लिए जा रहे हो तो आप रह सकते हो डॉम में, नहीं तो मेरे हिसाब से तो नहीं हो पाएगा मेरे से, ठीक है। तो मैं आपको सिंगल बेड वाला डाउन मतलब बुक करूँगा, जैसे कि ये वाला हो गया तो यहाँ पे आपको इक्कीस हज़ार का आ रहा है और ये जैसे अट्ठारह हज़ार का आ रहा है, तो इसमें भी कोई बुराई नहीं है, बस सिंगल अपना खुद का अकेला का रूम होना चाहिए, ठीक है। तो होटल को मैं मान लेता हूँ अपने हिसाब से इक्कीस हज़ार रुपये का, ठीक है। ये वाला होटल मैं बुक करता अगर मैं जाता तो। वैसे तो बहुत सारे चॉइसेस है आपके आपके पास, आप जो भी वो चाहो वो बुक कर सकते हो। तो अभी के लिए मैं इक्कीस हज़ार मान लेता हूँ। तो देख लेना गाइस, अपने होटल सस्ती भी थी और एक्सपेंसिव भी थी। अब आप लोग जब किसी यूट्यूबर से ये क्वेश्चन पूछोगे कि कितना खर्चा आएगा Philippines जाने में, तो उस बेचारे को क्या पता कि तीन सौ वाले होटल में रहोगे आप कि तीन हज़ार वाले होटल में रुकोगे आप। तो गाइस पर्सनली बोलूँ तो मैं भी आप लोगों की तरह एक एवरेज लड़का हूँ, मैं भी कोई स्पेशल नहीं हूँ, मैं भी अंबानी का लड़का नहीं हूँ और मैं भी तीन हज़ार पर नाइट वाला होटल बुक नहीं कर सकता। लेकिन अगर आप तीन सौ वाला होटल बुक करोगे तो हॉस्टल ही मिलेगा जिसमें एक रूम में बहुत सारे लोग रहते हैं और मैं वैसे टाइप के रूम में नहीं रह सकता क्योंकि बहुत सफोकेशन होता है मुझे। तो मैं कम से कम पंद्रह सौ वाला सेपरेट रूम ही बुक करूँगा, ठीक है। और वैसे भी पंद्रह सौ I N R ज़्यादा नहीं होता Philippines के करेंसी में, तो मैं पंद्रह सौ इंटू फोर्टीन करता हूँ, मतलब मुझे चौदह दिन के लिए होटल होटल बुक करने के लिए इक्कीस हज़ार इंडियन रुपीज़ चाहिए होंगे। अब Flights का हमने तीस हज़ार जोड़ा था और होटल का इक्कीस हज़ार। अब ये होटल मैं अपने हिसाब से बुक करूँ और आप लोग चाहो तो चौदह हज़ार वाला होटल भी बुक कर सकते हो जो सस्ता वाला था, अगर आप उसमें कंफर्टेबल हो गए तो। तो तीस हज़ार हुआ, इक्कीस हज़ार हुआ, तो टोटल फिफ्टी वन थाउजेंड हो गया सिर्फ फ़्लाइट और होटल का, ठीक है। अब गाइस फ्लाइट और होटल की तो बात हो गई, अब बात करेंगे हम वीज़ा की। अब गाइस Philippines के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है Philippines वीज़ा के लिए, उसके लिए मैं कभी और किसी डिटेल वीडियो बनाऊंगा उसके लिए। और डरो मत, Philippines का वीज़ा उतना भी ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगता जितना हम लोग सोचते हैं, ठीक है। ईजी होता है, सब हो जाएगा। हाँ तो मैं बोल रहा था थर्ड थिंग आपको जो चाहिए होगी वह है वीज़ा। अब वीज़ा की जो फीस होती है एम्बेसी वाली वो होती है three thousand and thirty five hundred rupees के आसपास, ठीक है, three thousand and thirty five hundred rupees, ठीक है। अब एकदम से मुझे भी नहीं पता है, लेकिन अप्रोक्स थ्री थाउजेंड का आसपास होता है फिलीपीन वीज़ा का कॉस्ट इंडियंस के लिए। और इंडियंस को वीज़ा ऑन अराइवल भी मिलता है कुछ कंडीशंस में, लेकिन एम्बेसी से वीज़ा लेना भी ठीक है। और वही अगर आप किसी एजेंट से अप्लाई करवाते हो तो वो लोग दस से बारह हज़ार चार्ज कर लेते हैं। अब मैं खुद से वीज़ा अप्लाई करूँगा तो मेरे जो लिस्ट है उसमें पैंतीस सौ और ऐड कर देता हूँ मैं। तो Flights का हो गया तीस हज़ार, होटल का हो गया इक्कीस हज़ार इक्कीस हज़ार और वीज़ा का हो गया पैंतीस सौ, तो टोटल हुआ fifty four thousand and five hundred Indian rupees. अब गाइस हमारा पॉइंट नेक्स्ट पॉइंट है पैसे को लेकर। अब Flights, होटल और वीज़ा का जो भी खर्चा हुआ वो सब एक साइड कर दो। और अब जब आप Philippines में जाओगे तो आपको कम से कम पाँच सौ यू एस डॉलर्स कैश या फिर पाँच सौ डॉलर्स का Currency Exchange दिखाना होगा। और अगर आपको Currency Exchange के बारे में नहीं पता है तो ठीक है, सबके पास नहीं होता ये सब चीज़। जैसे कि आप कुछ ही दिनों के लिए जा रहे हो Philippines में तो आप थोड़ा बहुत ही कैश ले जाना, जैसे कि दो सौ तीन सौ डॉलर, और डेबिट और क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट दिखा देना। और Currency exchange forex card holders के पास होता है, जैसे कि जब मैं Philippines जाऊँगा तो मैं फोरेक्स कार्ड लेके जाऊँगा, तो आप पाँच सौ डॉलर्स पकड़ लो, और जो कि इमिग्रेशन में दिखाना पड़ता है शायद। अब ये शायद बैंक स्टेटमेंट में भी कवर हो जाता होगा, क्योंकि Philippines के जो इमिग्रेशन ऑफिसर्स हैं वो सेवेंटी परसेंट लोगों को बिना डॉलर मांगे ही एंट्री दे देते हैं और थर्टी परसेंट लोगों को पैसा शो करने बोलते हैं। तो पाँच सौ डॉलर्स मतलब होता है thirty thirty seven thousand Indian rupees. और अगर आपको ऐसा लगता है कि thirty seven thousand Indian rupees बहुत ज़्यादा है तो गाइस तो फिलिपिनो पैसों में वो पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार पेसो ही होता है। तो अब मुझे नहीं लगता कि पाँच सौ डॉलर कुछ ज़्यादा होता होगा, ठीक है। और अगर आपके लिए पच्चीस हज़ार पेसो ज़्यादा है तो आप ऐसा कर सकते हो कि जब भी आप होटल बुक करोगे ना तो उनको पेमेंट मत देना, पूरा पेमेंट मत देना और बोलना कि होटल में आने के बाद पेमेंट दूंगे, या फिर ऐसा कर सकते हो आधा पेमेंट दे देना और आधा पेमेंट वहाँ अराइवल के बाद देना सीधा उनके हाथ में, और जिस पैसे को Currency Exchange में दिखाओगे उसी वाले को होटल को भी दे देना, ऐसे कर सकते हो आप लोग। तो हमारा टोटल हो गया था Flights का तीस हज़ार, होटल का इक्कीस हज़ार, Visa का पैंतीस सौ और करेंसी Currency Exchange का थर्टी सेवन थाउजेंड। अब हमारा टोटल हुआ ninety one thousand and five hundred Indian rupees. अब गाइस जितना भी आपका खर्चा होगा उसको हम पैसों पेसों में मेज़र करेंगे और ये जो मैं अभी कैलकुलेट करूँगा जितना भी वो सब उस उसमें माइनस होगा जिसको हमने एक्सचेंज करवाया है, मतलब उस thirty seven thousand I N R जिसको पेसो में कन्वर्ट करवाने के बाद पच्चीस हज़ार पेसो हुआ है, ठीक है गाइस। अब इतना सब मैनेज करने के बाद आपको खाने का प्राइस पता होना चाहिए कि थ्री टाइम्स का मील्स का प्राइस कितना होगा Philippines में, जिस या फिर जिस भी देश में आप जाओगे वहाँ खाने का प्राइस आपको पता होना चाहिए। अब जैसे मैं Philippines के बारे में बता रहा हूँ तो आपको Philippines में बहुत सारे स्ट्रीट फूड मिल जाएंगे और रेस्टोरेंट्स भी हैं, और स्ट्रीट फूड सेम इंडिया जैसे ही रेट्स पर मिल जाते हैं, जैसे कि thirty peso, fifty pesos and more, और कम में भी मिल जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आपको ये सब नहीं खाना और आपको उन सब चीज़ों से एलर्जी है मेरे जैसे, तो फिर आपको ब्रेकफास्ट सौ पेसो तक मिल जाएगा और लंच भी दो सौ पेसो में मिल जाएगा ईजिली, और लोकल डिनर भी दो सौ पेसो तक मिल जाएगा। मतलब आपका एक दिन का मील मैक्सिमम पाँच सौ पेसो ही होगा और चौदह दिन का खाना हो जाएगा फिर आपका सात हज़ार पेसो तक। अब Food का तो हो गया। अब जो हमारे पास पच्चीस हज़ार पेसो था उसमें से सात हज़ार पेसो हमने खाना का माइनस कर दिया, ठीक है। और इसको आप इससे भी कम कर सकते हो सस्ता खाना खा के, लेकिन किसी बाहर कंट्री में फालतू चीज़ जाके मत खाना, पेट खराब हो जाता है तो दिक्कत हो जाएगी आपको। और आप लोग ऐसा भी कर सकते हो कि ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट मत लेना, सिर्फ लंच और डिनर ले लेना, क्योंकि मैं भी वैसे करता था कभी कभी कि सुबह मैं उठा दस बजे, नहाते और बाकी सब करते बारह बज जाता था, फिर लंच टाइम, फिर शाम को चार बजे स्नैक्स ले लो, फिर नौ बजे डिनर। ऐसे में आपको और पैसे बच सकते हैं, ठीक है। स्नैक्स पचास रुपये का मिल जाता है तो दिन के सौ डेढ़ सौ ऐसे बच जाते थे। खैर छोड़ो, अब हमारे पास अट्ठारह हज़ार पेसो हैं। अब गाइस हम बात करते हैं लोकल ट्रैवल एक्सपेंसेस के बारे में, जैसे कि बस, जीपनी और ट्राईसाइकिल्स। ये तीन ही मेजर वो है ट्रैवल के, मतलब जो ट्रैवल करने के जो बसेस होते हैं, कार्स होती है, जैसे अपने इंडिया में है बस, कैब, वो सब वहाँ पे बस है, जीपनी और ट्राईसाइकिल्स है। ऐसे कुछ कुछ कैब वैब भी है पर वो एक्सपेंसिव होते हैं, जीपनी और ट्राईसाइकिल सस्ता पड़ते हैं। तो transportation in the Philippines is very cheap but local travel, लेकिन वहीं अगर आप एयरपोर्ट ट्रांसफ़र लेते हो, कैब बुक करते हो तो फिक्स एक्सपेंसिव होगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है। और मेरे हिसाब से पैंतीस सौ पेसो में सब हो जाएगा ट्रांसपोर्टेशन का, जैसे कि एयरपोर्ट ट्रांसफर और तो बाकी सब घूमना फिरने का, ठीक है। अब अट्ठारह हज़ार में से अपन पैंतीस सौ माइनस कर देते हैं तो चौदह हज़ार एंड पाँच सौ पेसो बच गया अपने पास। तो गाइस अभी तक जितना भी कैलकुलेशन हमने किया है ये सब आपको ज़रूरी खर्चे थे, ये आपको खर्च करना ही पड़ेगा। और अभी तक हमने टोटल खर्चा किया है Flights का तीस हज़ार, होटल का इक्कीस हज़ार, Visa का थर्टी फाइव हंड्रेड और Food का सेवन थाउजेंड पेसो, मतलब दस हज़ार तीन सौ रुपीज़। और ट्रैवलिंग का हो गया अपना जो लोकल ट्रैवल एक्सपेंसेस का पैंतीस सौ पेसो, मतलब पाँच हज़ार इंडियन रुपीज़। तो हमारा अभी तक का टोटल एक्सपेंसिव हुआ है thirty sixty nine thousand and eight hundred Indian rupees, मतलब सेवेंटी थाउजेंड के approx. And still we have fourteen thousand and five hundred pesos left with us. अब जो आपके पास चौदह हज़ार पेसो बच गए हैं वो भी नहीं बचेंगे, नहीं, वो भी नहीं बचेंगे देखना, क्योंकि मान लो कि आप मनीला में हो, अब आप सीबू के पास में ही हो तो आप सीबू भी देख सकते हो ईजिली जाके, सिर्फ मनीला में थोड़ी घूम के आओगे आप।
और शॉपिंग भी कर सकते हो अपनी फैमिली वालों के लिए, गिफ्ट ले, गिफ्ट ला सकते हो। और अगर गर्लफ्रेंड के चक्कर में गए हो तब तो फिर आपको 5 लाख भी कम पड़ेंगे, क्योंकि वहाँ के लड़कियाँ बहुत खर्चा करवा देती हैं आपसे, ठीक है। और जो सिंगल लड़के क्लब से जाने के लिए Philippines जा रहे हैं उनका तो बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाएगा, ठीक है। अब गाइस हम बात करते हैं कंक्लूजन की कि Philippines जाने में कितना खर्चा आएगा। तो गाइस मैं जो आपको बताया हूँ वो सब एकदम बेसिक रिक्वायरमेंट्स में बताया हूँ, और जो लास्ट का फोर्टीन के मतलब फोर्टीन थाउजेंड पेसोस बचा है वो आपके ऊपर है कि आप उसको कैसे खर्च करते हो या फिर वापस इंडिया भी ला सकते हो उसको। और जब आप अगर पैसा बच गया उसको इंडिया लाओगे तो उसको डॉलर में कन्वर्ट करवा के लाना, ठीक है, ताकि आप उसको इंडियन रुपीज़ में यहाँ आने के बाद कन्वर्ट करवा सकते हो। और बेसिक कॉस्ट आपका आएगा लगभग सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास। आप ऐसे टाइप का ट्रिप कैलकुलेट किया जाता है। और ये वीडियो अगर आपने पूरी देखी होगी तो आपको दोबारा किसी से कभी पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि इस देश में जाने के लिए कितना खर्चा आता है, क्योंकि आप खुद से ही कैलकुलेट कर सकते हो ये सब चीज़ सर्च कर करके, क्योंकि आप कितना खर्चा करोगे ये आपसे ज़्यादा कोई नहीं जान सकता, ठीक है गाइज। बाकी सब चीज़ आपके ऊपर है। तो बस गाइस इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। एंड मिलते हैं हम आपसे अपने हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and have a good day.